नमस्ते तो आज हम देखने वाले हैं कि इंजल्स आपसे क्या कहना चाहते हैं इंजल्स आपको क्या गाइड करना चाहते हैं इंजल्स के तरब से क्या मैसेज है आपके लिए खोशिश करते हैं जानने की जो भी मेश वीवर्स है उनके लिए इंजल्स के तरब से क्या गाइड करो आप ऐसे अंसान हो जो हर जो आप चाहते हो आप कर सकते हो अधनी काबिलत आपके अंदर है लेकिन कही न कहीं आप अपने creativity को अंदेखा कर रहे हो आप में गजब का talent है और उसको निखारने की जरुत है उसको बाहर निकालने की जरुत है तब जाके आप अपने में successful बनोगे बहुत ही creativity भरी है आपके अंदर और आप ऐसे इंसान हो जो किसी के साथ अगर एक रिष्टा जोड़े तो पूरे दिल से उसको निभाते हो ठीक है तो यह बहुत ही खूबसरत बात है आप में और आप बहुत successful बनने वाले हो में भी आपके कुंडिले में शुक्र बहुत मजबूत हो सकता है और आप मुझे लगता है कि आप कोई magic चाहते हो कुछ कोई चीज़े आप manifest कर रहे हो तो एंजल आप से कहना चाहते हैं हाँ यह होगा आपके जिंदगे में कुछ नए से शुरुबात ह होने वाली है कुछ नया स्टार्ट होने वाला है बहुत चल्ड ठीक है और क्या है एंजल आपको क्या कहना चाहते हैं अगर ऐसी कुछ बात है कोई दर्थ है दिल में तो किसी के साथ शेयर करो जो भी आपके विश्पास हूं है जिसके उपर आप विश्पास रख पाते हो ऐसे किसी के साथ अगर आप ये बाते शेयर करते हो, तो ये बहुत ही खुबसुरत होगा आपके लिए आपके दिल का दर्ध हलका हो जाएगा, वो कोई भी बात हो सकते हैं, यहाँ पर है morality, आप में से बहुत लोग ऐसे हैं, जो बातों बातों पर गुस्ता करे हो, आप ऐसे आपको ही तकलीब दे रहे हो, ठीक है, जिस इंसाम के उपर आप गुस्ता करे हो, वो तो चला जाएगा, वो भूल भी जाएगा उस बात को, लेकिन आप अपने आपको तकलीब दे रहे हो, उस इंसाम के उपर गुस्ता करके, अपने आपको शान्त रखने की थोड़े आव वापस वही energy आप पर आई है, control, अपने गुस्ते पर थोड़ा control करो, इतना गुस्ता क्यूं कर रहे हो, किसके उपर कर रहे हो, थोड़ा शान्त रहो, compromise करना पड़ेगा, ऐसे कुछ चीज़े हैं, जिसके लिए अगर compromise आप करते हो, तो आपके problem सौर हो सकते हैं, ठीक है, थोड़ा आपको न, giving, giving energy में आना होगा, कुछ compromise करना पड़ेगा आपको, एंजल साब से कहते हैं, आप बहुत काबिल हो, ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ों के लिए आपको compromise करना पड़ेगा, और यहाँ पर bottom में है awareness, आपको अपने अंदर awareness लेकर आना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके, जो problem है, उसको आप समझ पा awareness आपको अपने अंदर लेकर आना है, और action लो, जो कुछ आप करना चाहते हैं अपने life में, जल से जल उसके तरफ action लो, ठीक है, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी है, जो अलसी है, और angels आप से क्या कहना चाहते है, क्या guidance देना चाहते है, angels आपको, तो यहाँ पर ऐसा guidance आपके लिए आई है, कि आपको अगर आपके उपर कोई jealousy feel कर रहे हैं, तो उसको करने दो, ठीक है, आप उसके बारे में मत सोचो, जुसका जुसका कर्म उसको भुगतना पड़ेगा, अगर आप ऐसा कुछ कर रहे हो, अगर आप किसी के उपर jealousy feel कर रहे ठीक है, किसी के लिए jealousy feel करके आपको उसका कुछ भी फाइदा नहीं होगा, negativity ही attract करोगे आप, ठीक है, और क्या है, the garden and the gate, सारी खुश्या आपकी जिन्दगी में आने वाले हैं, number 30, number 20 आपके लिए कुछ खास हो सकते हैं, तो देखो the garden and the gate बता रहे हैं कि सारी जो कुछ भ प्राप्त कर पाऊगे, the garden and the gate बोल रहे हैं, आप कही घूमने के लिए जा सकते हो, ठीक है, ऐसी जगह जहाँ पर आपको बहुत सुकून मिलेगा, ऐसी किसी जगह पर आप बहुत जल घूमने के लिए जा सकते हो, और आपको पश्यू पक्षी जो होते हैं, उनके लिए कु और जो पेड़ पौधी होते हैं, उनको अगर आप पानी डालते हो, नेचर के सानिध्य में अगर आप रहते हो, तो आपको इसका result अच्छा मिलेगा, ठीक है, anxiety, number 18, देखो एंजल साब से क्या कह रहे हैं, ये तो हमेश्या बताना ही पड़ता है आपको, negative सोच रहे हो, बह negative energy से अपने आपको निकालने की कोशिश करो आप पहले, आप सब कुछ छुपा रहे हो, अगर आप किसी को कुछ कहना चाहते हो, तो वो नहीं बोल रहे हो, ठीक है, अपनी feelings, मेबी आपका जो communication skill है, उसको सुधारने की जरुरत है, और आपने से कुछ लोग ऐसे भी है, जो दूसरे को दुख न हो, दूसरे को कुछ तकलीफ न, इसलिए अकेले ही सहते जा रहे हो, जो भी दर्द है, जो भी तकलीफ है, आप अकेले ही सहते जा रहे हो, ठीक है, बहुत कुछ दर्द आपने अपने सीने में दबा कर रखा है, और आप छुपा रहे हो, हर चीज आप चुपा रहे हो और यहाँ पर है man holding a coin आपको अपने career के उपर focus करने के आवश्यक्ता है ठीक है पैसो पर ध्यान देने के आवश्यक्ता है मेभी आप मेंसे कुछ लोग ऐसे है जो इतने ज़़ा anxiety फिल करे हो परिशान हो रहे हो और मेभी आप अपने जो काम है उसके उपर focus नहीं कर पा रहे हो तो अभी वक्त है यह वक्त है अपने career के उपर focus करने का ठीक है चिंता नहीं करनी है सब कुछ ठीक हो जाएगा आप मेंसे बहुत तो परिशान दिखाई दे रहे हैं Forgiveness की ज़रुत है गाईजया पर ऐसे लोग आपके आसपास है जिन्नों ने आपका दिल दुखाया है आपको तकलिफती है और अब आपको ज़रुत है उनको माफ करने की एंजल खुद आपसे कहते हैं कि माफ कर दो लोग जलते हैं आपके उपर कोई तो ऐसा है जो आपका बुरा चाहता है और उसको माफ करने की आवश्यक्ता है क्योंकि जब तक आप उस इंसान को माफ नहीं करोगे तो आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाओगे आपके अ और एंजल साब से कहते हैं कि चिंता करने के आपको जरुत है ही नहीं परिशान होना ही नहीं है आपको जो हो रहा है जैसा हो रहा है आपके भले के लिए ही हो रहा है तो चिंता क्यों करनी हैं विदिन दा नेक्स्ट फ्यू मन्स आने वाले कुछ महिनों के अंदर आपके ल क्योंकि आने वाले कुछ मेहनों के अंदर आपकी जिन्दगी बदलने वाल है सब कुछ चेंज होने वाला है यहां पर एक कॉंप्रमाइज पहले भी एनरजी आई है और वापस एनरजी आई है यह भी आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल भी किसी वी चुछ के फाँ आपका और आपको उस एनरजी से अपने आपको लेड को करना है तो आपको लेड कर लेट नहीं कर पा करना चाहिए उस किस पास्ट के नगर्स के से निकलना ही चाहिए यह कि पास्ट में जीकर आपका प्रेसेंट घराब हो रहा है और फिचर भी खराब हो रहा है क्योंकि आप पास्ट की चंता करतेथे हो तो प्रेसंट पें कुछ आक्षन नहीं सी ले पाँ है अपने करियर के लिए या अपने आपको ग्रो करने लिए और जब आप प्रेसंट पर कोई action नहीं ले पाए तो इसका future का क्या होगा तो यहाँ पर है let go let go करदा उस past के energy से और compromise करना ही पड़ेगा आपको ऐसे कुछ चीज़े हैं आपके आसपास जिसकी लिए आपको compromise करना पड़ेगा not the right time एंजर आपसे कहते कि अभी ये time ठीक नहीं है आपके लिए अभी बहुत ही challenging time आपके जिन्दगे में चल रहा है लेकिन आने वाले कुछ महिनों के अंदर ये सब कुछ change होने वाला है सब कुछ बदलने वाला है अभी ठीक time नहीं चल रहा इसका मतलब ऐसा थोड़े है कि हमेशा ही नहीं चलेगा तो आने वाले कुछ महिनों के अंदर आपके life change होने वाली है चिंता मत करो आप बस let go कर दो negative pass से ठीक है देखो आर्चेंजल राफिल आपको क्या message देना चाहते है healing and abundance are coming to you अगर आप अपने आपको heal करते हो तो सारा abundance आपकी तरफ आने वाला है negative सोचना बन करें positive सोच के साथ आगे बढ़े अपने आपको heal करो तब जाके सारा abundance सारी खुश्या आपके तरफ आने वाली है divine sight आपके लिए message है divine sight see the divine in everyone जो लोग आपके आसपास है जैसी के आपको बोला ना forgiveness की जरूरत है जिन्होंने आपके साथ गलत किया है वो लोग बुरे है बैशक बुरे है जिन्होंने आपके साथ गलत विवार किया है लेकिन आपको ये एक बात याद रखनी है कि हर किसे में भगवान बसते है तो हमें कोई हक नहीं है किसी को दुख देने का, हमें कोई हक नहीं है किसी का दिल दुखाने का, ठीक है, और जो आप देते हूँ वही तो रिटन आता है, जो आप दोगे वही पाओगे, तो see the divine in everyone, divine sight, नमबर 7 आपके लिए कुछ खास हो सकता है, blessings आने वाल है आपके तरह, देखो मैंने बोलाना पहले कि आप पश्यू पक्षो को दान धर्म करो, कुछ चारिटी करो, कुछ दाना पाने डालो उनको, यहाँ पर भी वापस वही energy कि अगर आप ऐसा कुछ करते हो, चारिटी बगरा करते हो, पश्यू पक्षो की care करते हो, तो यह जो कुछ आप करोगे, तो वो multiply होकर आपके जिन्दगे में written आने वाला है, ठीक है, count your blessings and the good in your life will multiply, यह सब कुछ multiply होकर आपके जिन्दगे में वापस आने वाला है, अगर ऐसा कुछ आपने बहुत कर्म किये है अच्छे, तो बहुत जल यह सब कुछ आएगा आपके जि आप सच्चाई की तलवार कभी भी आपको नहीं छोड़नी है, ठीक है, truth, वो सकता है कि आप एक सच्चे इंसान हो, और अगर आप ऐसे इंसान हो तो यह सच्चाई का साथ आपको कभी भी नहीं छोड़ना है, और यही आपके जिन्दगे में सब कुछ चेंज करने वाला है इंटेंशन आया है यहाँ पर, एंजल्स आप से कहते कि जो भी आपके इरादे हैं वो सही होने चाहिए, आपके इरादे अगर गलत है तो फिर उसका नतिजा भी गलत ही होगा, ठीक है, जो भी इरादे रखो, सही रखो, अपने भले के लिए काम करो, लव आया है यहाँ प देखो, जो आप दोगे वही रिटन आएगा, और यहाँ पर आपके लिए मैसेज है लव, अगर आपने प्यार दिया है तो बहुत प्यार आपके तरफ मल्टिप्लाइ होकर आने वाला है, और अगर आप ऐसा नहीं करें तो आपको जरा प्यार से व्यवार करने की जुरत है वो चाहिए आपके माता पिता हो, भाई बेन हो, रिलेशनशिप में हो, हस्बंड हो, वाइफ हो, कोई भी हो, ठीक है, जो दोगे वही मिलेगा, तो प्यार बाटो और प्यार मिलेगा, देखो, एंजल्स की ब्लेसिंग आपके साथ है, जिस शक्ति को आप मानते हो, उस शक् ब्लेसिंग्स हमेशे आपके साथ है, अगर आप सिंगल हो, तो आपके लाइफ में प्यार आएगा, अगर आप सेप्रेशन में हो, तो आपका पार्टनर लोड कर आएगा, अगर आप शादी शुदा हो, अलग रहते हो, तो भी आपका सुला हो जाएगा, ठीक है, प्यार आ आएगा abundance भी आएगा यहाँ पर कुछ message है open all your eyes मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी कुछ चीज़े हैं आपके जिंदगी में जो आप शायद देख नहीं पारे हो ऐसा कुछ घटित हो रहा है जिसे आप देख नहीं पारे हो आपको आखे खोलने की जरुत है आपके आसपास क्या चल रहा है क्या कुछ घटित हो रहा है यह सब कुछ आपको जानने की आवश्यक्ता है गाईज open your eyes अपने आखे खोलो देखो क्या हो रहा है आसपास patience is the key आपको patience तो रखना होगा अगर सब कुछ ठीक होना है तो वो होई जाएगा लेकिन patience रखना होगा आपको यह ज़रूरी है आपके लिए ठीक है और देखो बहुत ब्यूटिफुल एंजल के दरब से आपके लिए message है there is a no light without darkness आप समझ रहे हो अगर अंधेरा नहीं होगा तो जो light आएगी उसका महत्वा आपको कैसे पता चलेगा तो यह जो संगर्ष है आपके जिंदगे में जैसे यह संगर्ष खतम होता है आपके जिंदगे में जो खुश्यो भरे दिन आएगे तो आप वो जो moment है बहुत जादा enjoy कर पाओगे तो यही थे आपके रेडिंग अगर आपके साथ result हो रहा है तो like, share and subscribe मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई